किसान संगठनों की सोमवार को हुई बैठक के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। इस कॉन्फ्रेंस में किसान नेता जगजीत सिंह डल्लेवाल ने कहा कि हमने चर्चा के बाद फैसला लिया है कि सरकार ने जो प्रस्ताव दिया है अगर उसमें नापतोल किया जाए तो कुछ नजर नहीं आ रहा। मंत्री जी बता रहे हैं कि सरकार दालों पर एम एस पी की गारंटी देती है तो डेढ़ लाख करोड़ खर्च होगा। अगर सभी फसलों पर एम एस पी दी जाएगी तो करीबन एक दशमलव पचहत्तर लाख करोड़ रुपए खर्चा आएगा, इसलिए बाकी फसलों को छोड़ना उचित नहीं होगा। डल्लेवाल ने कहा कि सरकार एक दशमलव पचहत्तर लाख करोड़ रुपए में पाम ऑयल मंगाती है, अगर ये पैसा सरकार एम एस पी पर दे तो अच्छा होगा। सरकार ने कहा दाल और बाकी फसलों पर खरीदी गारंटी देगी, जो डाइवर्सिफिकेशन करेंगे यानी जो धान छोड़कर मूंग लगाएंगे उन्हीं को मिलेगा। डल्लेवाल ने कहा कि ये प्रस्ताव किसानों के पक्ष में नहीं है, हम प्रस्ताव को रिजेक्ट करते हैं। भगवंत मान को इस मीटिंग में बैठाया गया कि हमारा सी एम हमारी परेशानी सुनेगा कि उसकी ज़मीन पर इंटरनेट नहीं चल रहा, उसकी राज्य की ज़मीन पर आंसू गैस के गोले दागे जा रहे हैं। हरियाणा की डी जी पी भी कह रही है कि आंसू गैस के गोले नहीं छोड़े हैं। अगर ऐसा है तो क्या यही उनकी जानकारी के बिना चार सौ लोगों को घायल कर दिया गया? जिसने भी ये किया है उस पर सुप्रीम कोर्ट कार्रवाई करे। सरकार चाहती है कि हम उग्र हो, लेकिन अगर मसला नहीं हल करती तो हमें आराम से दिल्ली जाने दें। किसान नेता सरवन सिंह पंढेर ने कहा कि हमने प्रस्ताव को रद्द किया है। अगर कोई पहले दालों को नहीं उगा रहा वो उस प्रस्ताव में नहीं आएगा। मीटिंग में सरकार में चाल चलने का काम किया है। सरकार की नीयत में खोट है। नीयत साफ होती तो ऐसा ना करते। सरकार एम एस पी गारंटी कानून तेईस फसलों पर बना कर दे और जो फसलें बचेंगी उस पर स्टडी करके उस पर भी दे। हमने विचार विमर्श करके बता दिया है कि इस प्रस्ताव को रिजेक्ट करते हैं। C two plus five zero का फॉर्मूला पर सरकार क्या कर रही है? कर्ज माफी पर, मनरेगा मंजूरी पर सरकार के मंत्रियों से पूछा तो कहा पहले इस प्रस्ताव पर बात करिए। वहीं किसान नेता पंढेर का कहना है कि हम इक्कीस फरवरी को दिल्ली कूच करने जा रहे हैं। सरकार से आगे फिलहाल कोई मीटिंग नहीं होगी, लेकिन हम बातचीत के लिए हमेशा तैयार हैं। डल्लेवाल ने कहा कि हमारी सरकार से अपील है कि या तो हमारी मांगे मानी जाए या फिर शांति से हमें दिल्ली में बैठने की मंजूरी दी जाए। हमारे सभी किसान भाइयों से अपील है कि वो हिंसा नहीं करें।
आपको बता दें कि बीते दिन रविवार को किसान नेता और केंद्र सरकार के मंत्री के बीच चौथे राउंड की बातचीत भी हुई। इस बैठक में कृषि मंत्री अर्जुन मुंडा, वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल और गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय मौजूद थे। इसमें पहले केंद्र और किसानों के बीच आठ, बारह और पंद्रह फरवरी को भी बातचीत हुई है। अब तक की बैठकें बेनतीजा ही रही हैं। हालांकि रविवार को हुई चौथे बैठक में सरकार ने किसानों के सामने एक नया प्रस्ताव या यूं कहें फॉर्मूला रख दिया है। सरकार के इस प्रस्ताव को किसानों ने खारिज कर दिया है। किसान नेताओं का कहना है, सरकार ने जो प्रस्ताव दिया था उसका नाप तौल किया जाए तो उसमें कुछ भी नहीं है। सरकार के इस प्रस्ताव को लेकर किसान नेताओं ने सोमवार को शंभू बॉर्डर पर बैठक की थी। आपको बताएं कि किसान की सबसे बड़ी मांग एम एस पी पर कानूनी गारंटी की है। किसानों का कहना है कि सरकार एम एस पी पर कानून लेकर आए। किसान एम एस पी पर स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशों को लागू करने की मांग भी कर रही है। किसान संगठनों का दावा है कि सरकार ने उनसे एम एस पी की गारंटी पर कानून लाने का वादा किया था, लेकिन अब तक ऐसा नहीं हो सका। स्वामीनाथन आयोग ने किसान को उनकी फसल की लागत का डेढ़ गुना कीमत देने की सिफारिश की थी। आयोग की रिपोर्ट को आए अठारह साल का वक्त गुजर गया है, लेकिन एम एस पी पर सिफारिशों को अब तक लागू नहीं किया गया और किसानों के बार बार आंदोलन करने की एक बड़ी वजह भी यही है। इसके अलावा किसान पेंशन, कर्ज माफी, बिजली टैरिफ की बढ़ोतरी न करने, लखीमपुर खीरी हिंसा के पीड़ित किसानों पर दर्ज केस वापस लेने की मांग भी कर रही है।